Hello friends, GK twenty twenty की इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। यह previous year questions के सीरीज़ का पार्ट फोर है। इसमें डिफरेंट एग्जाम में पूछे गए मॉडरेट लेवल के क्वेश्चन को शामिल करने का कोशिश किया गया है। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद आएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, पृथ्वी के भूपटल में कौन सा तत्व पाया जाता है सर्वाधिक? पृथ्वी के भूपटल में सर्वाधिक कौन सा तत्व पाया जाता है? इसका सही आंसर है ऑक्सीजन। पृथ्वी के भूपटल पर सर्वाधिक जब तत्व पूछा जाए तो ऑक्सीजन होता है, लेकिन अगर धातु पूछ लिया जाए तो उस समय ऑक्सीजन की जगह पे सिलिकॉन आएगा। पृथ्वी पर सिलिकॉन की मात्रा सर्वाधिक होती है धातु में। इसके अलावा सिलिकॉन से जो कम मात्रा में पाया जाता है वो है एल्युमिनियम, और तीसरे नंबर पे आता है आयरन। तो इसको याद करने का आसान ट्रिक है I A S, I S याद रखिए। पहले सिलिकॉन, दूसरा एल्युमिनियम और तीसरा आयरन। आयरन पृथ्वी पर पाए, पृथ्वी के भूपटल पर पाए जाने वाला तीसरा प्रमुख धातु है। अगला प्रश्न देखते हैं, किस भारतीय राज्य में केसर की खेती की जाती है? तो इसका सही आंसर है जम्मू एंड कश्मीर। जम्मू, जम्मू एंड कश्मीर राज्य में केसर की खेती की जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं, लिग्नाइट कोयले को प्रायः किस नाम से जाना जाता है? तो लिग्नाइट कोयले को ब्राउन कोल के नाम से जाना जाता है, ब्राउन कोल। इसके अलावा एंथ्रासाइट सबसे उच्च, उच्च किस्म का कोयला है जिसमें कार्बन की प्रतिशत मात्रा 90% से ऊपर होती है। अगला प्रश्न देखते हैं, चंगेज खान के अधीन मंगोलों ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया था? यह ssc में पूछा गया क्वेश्चन है। तो चंगेज खान के अधीन मंगोलों ने इल्तुतमिश के समय भारत पर आक्रमण किया था। इल्तुतमिश बलबन का गुलाम हुआ करता था, जिसने आराम शाह, आराम, आराम शाह का हत्या कर 1211 में दिल्ली की गद्दी पर बैठा था। अगला प्रश्न देखते हैं, बारह मासा की रचना किसने की थी? बारह मासा की रचना मलिक मोहम्मद जायसी ने की थी। बीपीएससी में पूछा गया क्वेश्चन है ये। बारह मासा की रचना किसने की थी? मलिक मोहम्मद जायसी ने। इसके अलावा अमीर खुसरो, खुसरो है, अमीर खुसरो ने तुगलकनामा, तुगलकनामा, तुगलकनामा की रचना अमीर खुसरो ने की थी।
अगला प्रश्न देखते हैं, तबले का आविष्कार किसने किया था? यह ssc में पूछा गया क्वेश्चन है। तबले का आविष्कार अमीर खुसरो ने किया था। इसका आंसर है अमीर खुसरो। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है, ऑडियो फोन, ऑडियो हेडफोन की पहली जोड़ी किसके द्वारा बनाई गई थी? ऑडियो हेडफोन जो हम लोग ईयरफोन आज सुनते हैं, इसकी पहली जोड़ी किसने बनाई थी? तो इसका सही आंसर है बाल्डविन। बाल्डविन ने ऑडियो फोन की पहली जोड़ी बनाई थी। यह भी ssc में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है, वॉलीबॉल खेल में प्रत्येक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो वॉलीबॉल, वॉलीबॉल में छः खिलाड़ी होते हैं, बास्केटबॉल में पाँच खिलाड़ी, वॉलीबॉल में छः खिलाड़ी होते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, लाइफ ऑन माय टर्न किसकी आत्मकथा है? Life on my turn Sharad Pawar की आत्मकथा है। शरद पवार, शरद पवार भारत के कृषि मंत्री भी रह चुके हैं और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के संस्थापक भी हैं। ये राष्ट्रवादी कांग्रेस, कांग्रेस पार्टी के संस्थापक भी हैं शरद पवार। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रसिद्ध तिरुमाला मंदिर किस पहाड़ी पर स्थित है? ssc में पूछा गया एग्जाम है ये। ये इसका सही आंसर है वेंकटाद्री। वेंकटाद्री तिरुमाला का मंदिर वेंकटाद्री की पहाड़ी पर स्थित है। अगला है, पंच सिद्धांत और सांख्य सिद्धांत के लेखक कौन हैं? पंच सिद्धांत और सांख्य सिद्धांत, इन दोनों के लेखक हैं वराहमिहिर। वराहमिहिर एक खगोल शास्त्री हुआ करते थे जो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के दरबारी थे। अगला प्रश्न देखते हैं, आर्मी टेराकोटा की मूर्तियां किस देश में पाई गई हैं? तो इसका जो सही आंसर है वो है चीन। आर्मी टेराकोटा की मूर्ति चीन में पाई गई है। ये आरआरबी में पूछा गया है, रेलवे में पूछा गया क्वेश्चन है। चीन में पाई गई है। चीन में हान, हान वंश की जानकारी इस आर्मी टेराकोटा से मिलती है। अगला प्रश्न है, महिलाओं ने पहली बार किस वर्ष ओलंपिक के सभी प्रतिस्पर्धा में हिस्सा लिया था? महिला ने सभी ओलंपिक के सभी प्रतिस्पर्धा में हिस्सा लिया था, कब लिया था? तो ये है लंदन ओलंपिक 2012। लंदन ओलंपिक 2012 में महिलाओं ने ओलंपिक के सभी प्रतिस्पर्धाओं में हिस्सा लिया था। ये ssc में पूछा गया क्वेश्चन है। इसके अलावा ओलंपिक खेल की शुरुआत, आधुनिक ओलंपिक खेल की शुरुआत आधुनिक ओलंपिक खेल की शुरुआत अठारह सौ छियानवे में की गई थी। अगला प्रश्न देखते हैं, ब्रह्मपुत्र निम्नलिखित में से किस देश से होकर नहीं गुजरती है? तो इसका सही आंसर, इसका सही आंसर है नेपाल। ब्रह्मपुत्र नदी नेपाल से होकर के नहीं गुजरती है। ब्रह्मपुत्र के बारे में जान लेते हैं। ब्रह्मपुत्र तिब्बत के मानसरोवर से निकलती है, तिब्बत के तिब्बत के मानसरोवर से निकलती है और यह बंगाल की खाड़ी में गिरती है। उनतीस सौ किलोमीटर का सफ़र तय करती है ये। मानसरोवर से निकलती है और बंगाल की खाड़ी में गिरती है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस ग्रह का कोई चंद्रमा नहीं है? तो इसका सही आंसर है, इसका सही आंसर है शुक्र। बुध और शुक्र, बुध और शुक्र, इन दोनों में से किसी का भी कोई भी चंद्र, चंद्रमा नहीं है, मतलब कोई सैटेलाइट नहीं है। अगला प्रश्न है, रामखेलिया किस राज्य का एक रामखेलिया किस राज्य का एक लोक नृत्य है? तो इसका सही आंसर है बिहार। रामखेलिया बिहार का एक लोक नृत्य है। यह बीपीएससी में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला है, श्रीलंका ब्रिटेन से कब स्वतंत्र हुआ था? तो यह आरआरबी में पूछा गया क्वेश्चन है। तो श्रीलंका ब्रिटेन से 1948 में, 1948 में स्वतंत्र हुआ था। प्राचीन काल में, प्राचीन एक बहुत प्राचीन काल में श्रीलंका को ताम्रपानी, ताम्र पानी, ताम्रपानी के नाम से जाना जाता था। और पुराने समय में, प्राण पुराने समय में इसको सियोल कहा जाए, सी सिलोन, सिलोन कहा जाने लगा। और यहाँ की भाषा जो है वो है सिंहल, सिंहल। अगला प्रश्न है, मानव शरीर के किस कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता है? यह आरआरबी में पूछा गया क्वेश्चन है। इसका सही आंसर है लाल रक्त कोशिका। माइटोकॉन्ड्रिया लाल रक्त कोशिका में नहीं पाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गंगई कोंड चोलपुरम का मंदिर किसने बनवाया था? राजेंद्र प्रथम ने बनाया था। सही आंसर है राजेंद्र प्रथम। राजेंद्र प्रथम के समय ही चोल वंश का वंश का सर्वाधिक विस्तार हुआ था। चोल वंश का सर्वाधिक विस्तार राजेंद्र प्रथम के समय हुआ था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये है अगला क्वेश्चन है, मूल तत्वों का आवर्त सारणी बनाने वाला पहला वैज्ञानिक कौन था? मूल तत्वों का आवर्त सारणी बनाने वाला पहला वैज्ञानिक मेंडलीफ था। मेंडलीफ ने पहली बार मूल तत्वों का आवर्त सारणी बनाया था। तो ये था आज का आज का previous year questions में पूछे गए 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इस तरह के वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। Again thank you for watching this video. Have a nice day.